आज मैं आप सब को बताने जा रही हूं गीजर के बारे में धंडियों की मौसम में हम गीजर की नीद होती है मैं दचाननी इनको चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना और कमेंट करें के भी बताएं कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है चलिए हम स्टार्ट करते हैं गीजर के बारे में बता रही हूं वैसे बजाज अप्लाइंस के बहुत साड़े और पोड़क्ट आते हैं जैसे कि मिक्सर गरेंडर आपको मिल जूसर इसके आ जा जाज का फिप्टीन लीटर एस्टोरेज गीजर है और हमने इसे एमा जन से बाई करी है यह पंकांगो मोडल नेम है इसका यह आपको फाइब स्टार रेटिंग के साथ मार्केट में अबलेबल है यह एक मैन्यूल गीजर मिले का हम इसकी अन्बॉक्शिंग करेंगे और जा तो वह देखेगा कि आपका हीटिंग एलिमेंट है वो कोटिंग है कि नहीं अगर कोटिंग नहीं रहता है तो हीटिंग एलिमेंट आपका जल्दी खराब हो जाएगा अगर कोटिंग रहेगा ता आप हार्ड वाटर हो नॉर्मल आटर आप कोई भी वाटर में यूज कर सकत है आपका heating element जल्दी खराब नहीं होगा है अगर heating element जल्दी खराब नहीं होगा तो आपका गीजर long time तक चलता है अगर हम tank की warranty की बात करें तो तेंक में almost साळे ब्रैंट आपको 5-7 साल की warranty दे ही देता है तो में फोकस हो जाता है heating element आप ध्यान लखेगा visiting element कि कितनी warranty दो चलिए अब हम जानते हैं क Doch कितने साल की warranty मिल रही ही किसे लुट है कि कितने साल के आपका हुआ média मिल रίας अगर अगर हम शाठे आतको एसमें आपको two year की heating element की वायन्ती मिल रही है विग लेह Lumet को मैंने अपको पहले ही बताया था कि main चीज़ होता है अपका heating element, heating element आपका शहिए है तो आप गीजर लong time तक use कर सकते हैं और आपको इसकी on product की बात करें तो आपको 2 साल की complete warranty मिलें इसमें जो complete है सब कुछ इसमें आपको 2 साल की complete warranty की बात करें internal कोई problem होगा repair ना, replacement होगा company से इसमें आपको 5W के टैंकी वारेंटे मिल जाएगी, चाइल सेप्टी के साथ है, अगर मार लिजी कोई बच्चे है घर में, तो उससे भी सेफ रखना जिरू है, क्योंकि इलक्टॉनिक पॉडक्ट है, कोई प्रॉब्लम ना हो, इसमें आपको 15 लीटर का या आपको स्टोरेज कमपांगो मोडल मिल जाएगा आप, और अगर हम इसकी लुक के बात करें, तो ओइट इन बुलू में है, जो कि देखने में आपको काफी रॉयल लगेगा, चलिए अब हम इसका अन्बॉक्शिंग करते हैं यह आपका मैनुवल बुक मिल जाएगा, इसके अंदर, यह जब हम इसलेशन कराते हैं, तो इसलेशन के लिए टाप में लगेगा, यह आपका एसे सिरी जाजाएगा, यह आपको इसलेशन के टाइम हमारे टेक्निशन जो आएंगे, आपको इसको देने पड़ेंगे, यह इ लुक देखिए, वाइट एंड बुलू कलर में आपको यह मिल रहा है, नेवी बुलू के साथ है, जो कि देखने में आपको काफिर वायल लग रहा है, जो अगर हम बातरू में लगाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है, यह आपको एक एसे सिरी जब हम गीजर को हैंग कर मिलेगा, 2000 वाट में मिलेगा, और यह विजली का अंजियूल कम करता है, और एक और चीज है, यह आपको थर्म ओटो कट है, अगर पान लीजे, पानी गरम हो गया, आप घर में नहीं हो तो यह आपको ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, मल्टी परपस बिल्डिंग में भी दी परेशर है, और पर आउटलेटं इनलेट पाइप लगता है, इंस्योलेशन के लिए होता है, इसमेन आपको इंसूलेशन-फरी मिलेगा, आउटलेट इनलेट पाइप आपको मिल जाता है कम्पनी की तरप से, अगर आपको एक्ट्रा लगता है तो ज Walz канале अग्ते हैं, त आप वह भी देख सकते यहां से यह आपको कलर के थूरू इंडिकेशन करके बताएगा इसका आपका हिटिंग इलिमेंट कोटिंग मिलता है तो आपका लॉंग लास्टिंग चलेगा जल्दी खराब नहीं होगा एट बार का प्रेशर है तो आप मल्टी पर्पस बिल्डिंग में भी यूज कर सकते हैं माल लीजे कि आप फर्स्ट फ्लोर पे रहता है बिल्डिंग आपका 24 महले का है तो इसमें ब्लास्ट होने के कोई भी चांसे नहीं है आपका गीजर चलेगा जल्दी खराब नहीं होगा क्योंकि एट बार का प्रेशर के शाथ है इसमें आपका यह आपका प्लक आ जाएगा जो नॉर्मल प्लक है तो आप इसे कहीं भी लगवा के आप इसे इसली यूज कर सकते हैं कहीं भी इंसूलेशन करवा सकते हैं और अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो मार्केट में आपको 7-8,000 के रेंज में इसली अबलेबल है इसमें आपको 15 लीटर, 10 लीटर, 25 लीटर साड़े मोडल आपको मिल जाएंगे आप जो मोडल आपके घर के लिए शूटे बूले आप ले सकते हैं इसी तरह के इलक्रोनिक पोड़ट के नॉलिज के लिए आप मेरे चैनल को ल और एब दो के साल गता है? धन्किय।